जन्माष्टमी, जिसे श्री कृष्ण जन्माष्टमी भी कहा जाता है, हिंदू धर्म का एक प्रमुख त्योहार है। ये भगवान श्री कृष्ण के जन्मदिन के रूप में मनाया जाता है। भगवान श्री कृष्ण को विष्णु के आठवें अवतार के रूप में पूजा जाता है और उनका जीवन और शिक्षाएँ मानवता के लिए अनमोल धरोहर मानी जाती हैं। ये त्योहार भाद्रपद महीने की अष्टमी तिथि को मनाया जाता है, जो आमतौर पर अगस्त या सितंबर में आता है। भगवान श्री कृष्ण का जन्म मथुरा के कारागार में हुआ था। उनके जन्म की कथा बहुत रोचक और प्रेरणादायक है। कंस, जो मथुरा का अत्याचारी राजा था, को ये भविष्यवाणी सुनने को मिली थी कि उसकी बहन देवकी का आठवां पुत्र उसका विनाश करेगा। इस डर से कंस ने देवकी और उनके पति वासुदेव को कारागार में बंद कर दिया। जब श्री कृष्ण का जन्म हुआ, तब वासुदेव उन्हें यमुना नदी पार करके गोकुल में नंद बाबा और यशोदा के पास ले गए, जहाँ उनका पालन पोषण हुआ। जन्माष्टमी का त्योहार देशभर में बड़े धूमधाम से मनाया जाता है। इस दिन भक्त व्रत रखते हैं और मंदिरों में विशेष पूजा अर्चना की जाती है। रात में श्री कृष्ण के जन्म का उत्सव मनाया जाता है, जो आधी रात को भगवान श्री कृष्ण के जन्म का समय माना जाता है। भक्तजन इस समय श्री कृष्ण के भजन और कीर्तन गाते हैं और उनके जन्म का स्वागत करते हैं। विभिन्न स्थानों पर झांकियों का आयोजन किया जाता है, जिनमें श्री कृष्ण के जीवन से जुड़ी महत्वपूर्ण घटनाओं को प्रदर्शित किया जाता है। उत्तर प्रदेश के मथुरा और वृंदावन में इस त्योहार की विशेष धूम होती है। यहाँ देश विदेश से हजारों की संख्या में श्रद्धालु आते हैं। मथुरा में जन्माष्टमी के दिन विशाल शोभा यात्राएँ निकाली जाती हैं और मंदिरों को भव्य रूप से सजाया जाता है। वृंदावन में श्री कृष्ण की बाल लीलाओं का प्रदर्शन होता है, जिसे देखने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं। महाराष्ट्र में इस दिन दही हांडी का आयोजन होता है। इसमें लोग मटकी में दही या मक्खन भरकर उसे ऊंचाई पर लटकाते हैं और युवक मंडलियाँ एक दूसरे के कंधों पर चढ़कर उस मटकी को फोड़ते हैं। ये खेल श्री कृष्ण की माखन चुराने वाली लीला का प्रतीक है। जन्माष्टमी का धार्मिक महत्व तो है ही, साथ ही यह हमें भगवान श्री कृष्ण के जीवन से सीखने की प्रेरणा भी देता है। उनके द्वारा गीता में दिए गए उपदेश हमें जीवन के हर क्षेत्र में सही मार्ग पर चलने की प्रेरणा देते हैं। श्री कृष्ण का जीवन हमें सिखाता है कि चाहे परिस्थितियाँ कितनी भी कठिन क्यों न हो, सच्चाई और धर्म का पालन करना चाहिए। अतः जन्माष्टमी का त्योहार न केवल धार्मिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है, बल्कि यह हमें भगवान श्री कृष्ण की शिक्षाओं को अपने जीवन में अपनाने की प्रेरणा भी देता है। इस दिन हम उनके जीवन से जुड़े आदर्शों को याद करते हुए अपने जीवन को भी उन्हीं आदर्शों के अनुसार जीने का संकल्प लेते हैं।